कि बारे में कई बार यह चर्चा में बना रहता है लगबग तो आज देखेंगे लिज्वा भारत और ताइवान के रिस्तों के बारे में जानेंगे और जुँ आपका चाइना है उसके बारे में कुछ पॉइंट देख़नेंगे याद रखिए जब आप अंतरष्टी संबंद पड़ते हैं, तो उस तॉपिक में आपको एवी सभी देश सामिर रहेंगे, पर चाहिए आपका चाहिना संबंद हो या किसी भी विस्व में जितने भी देश हैं उनसे, और इनसे हमेसा कुश्चन्स भी पूचे जाते रहें, ज स्री लंका हो गया, यह आपको बंगाली की खाड़ी, अरब सागर और लक्षी ठीक है, और यह आपका पड़ोसी देश म्यानमार हो गया, बंगलादेश, भूटान, नैपाल, पाकिस्तान, आफगानिस्तान, ऊपर है चीन, आप तिबबद विवाद को भी सुनते रहते कहिए कि चीन का हिस्सा नहीं था, उसने चीन ने जवरजश्ती एक तरह से कभजा कर लिया, तब से हमारी सीमा चीन से भी लगने लगी, यहां आप देखेंगे, तो देखिए यहां जाएंगे जैसे ही आप लो, तो आपको देखाई देगा ताइबान, इसकी रादधानी त चाई पे है, याद रखेंगे चीनी गड़राज का हिस्सा है, कई बार चीनी क्या कहता है कि हमारा अभिन हंग भी है, तो इसी की बात कि जा रही है, देखिए एक और बात हमेसा याद रखेंगे, भारत को इस तरह की रणनीती हमेसा अपनानी चाहिए, क्योंकि आपने अचन चीन सागर का मामला उठाना चाहिए, इन मुद्दों पर हमें चाईना को घेरना चाहिए, देखिए ब्यापार कर बंद कर देने से कोई एक तरह से समस्या, मतलब जो समस्या है उसका सॉलूसन नहीं होता है, समाधार नहीं होता है, समझ रहे हैं, आप सोचें कि हम वा बाइकोट चाईना की प्रोडेक्ट जो भी रहे हैं, उनकी एक तरह से पिती बंद करने की बात करते रहे हैं, लेकिन उस समय भी मैंने कहा था कि यह समझ नहीं है, आपने देखा है कि उसी समय मोबाइल आया हुए थी कोई चाईनी कंपनी का फॉन था, आपने देखा है कि धड़ाले से भिक रहा था भारत में, याद रखिए हमेसा देशवक्ती, एक समय तक हमारे और आपके सब की मन में गुस्सा था, लेकिन हमेसा याद रखिए कि चाईना हमारी बाजार पर एक तरह से करजा किये हुए, एक तरभा, आप देखते हैं कि 4-5 पॉन अगर भिक र अब आप सोचिए कि उतने 10,000 का चाईना चाईनीज पॉन मिल रहा है, उसमें सब ये फीचर्स हैं, वही किसी और कंपणी का कहीं किसी और देश की कंपणी का, वह 25-30,000 में मिल आए, तो लोग कौन सा खरीजना पसंद करेंगे, चाईनीज, भली देश भक्ती रही आना रह लेकिन हर आदमी सस्ता ही सामान खरीजने की कौसिस करता है, इसका ओप्सन ही हो सकता है कि भारत क्या करें कि उसके विकल्प उपलब्द कराए, माल लीजे आपके पास अकर 10,000 का कोई इंडियन मोबाइल के कंपणी का मिल जाएगा तो कोई भी खरीद लेगा आपसे, तो य यह ओप्सन उपलब्द कराना होगा, चलिए इस आइटीकल के मारे में जा लेते हैं, ऐसी खबरों के बीच कि भारत ताइवान के साथ एक व्यापारिक समझोते पर विचार प्यमस्तुरों करना चाहरा है, चीन ने भारत से ताइवान सम्मंदी मुद्दों पर वेख फूं मीडिया को बोलने कि आजाने, लेकिन आप जानती है, चाइना में कितनी आजाती है, अपने मतलप के लिए सरकार लोगों को मनभाड भी सकती है, वहाह कोई आबार उठानी सकता, और कोई मीडिया भी खुलके बात नहीं कर सकता है, ठीक है, चीन के विदिस मंतर आंह Landyti है, यगे भी भारत और ताइवान की बीच चारी सम्मंद नहीं है, किन्तु बीते कुछ वरसों में दोनों देशों की बीच ब्याबार एक सम्मंदों का काफी विस्तार हुआ है, और ताइवान की कंपनिया भारत के सबसे बड़े निवेशक में से एक है, याद रखिए हमेसा, आ दुनिया को छोड़े, आप माल लिजे कि आप एक दभे कुछ ले, एक तरह से विद्देश दुनिया से कटे हुए रहते हैं, आपके आँ जो भी हो रहा है, कोई किसी की लड़ाई हो रही है, तो उसमें आपका ना जाना, ना कोई मतलब रखना, तो एक तरह से आपका क्या मतलब है, वहीं आपको देख लिजे कि कहीं दो लोगों में लड़ाई हो रही तो उनका बीच बचाव करते हैं, या एक महासक्ती के रूम में उठकर आते हैं, तब आपको लोग डरते दी हैं, और एक जित भी करते हैं, तो भारत को भी महासक्ती बनना है, तो मुझे लगत अगर राजनितिक समंद की बात अगर हम करें, इसमें, तो 1990 की दसक में जब भारत ने लुक इस्ट पॉलिसी की सुरुआत की, तो भारत तो ताइवान के समंद में भी बड़ोत्री देखने को मिली, साथी धीरे धीरे वीजापिती बन में भी छूट दी जाने लगी, वरस 1995 में दोनों दिसों ने एक दूसरे की राजधानियों में पिती निथी कार्याला इस्थापित किये, जैसे कि ताइप एकोनोमिक एंड कल्चरल सेंटर इंडिया और भारत ताइप एसोसियेशन आ दी, और लेकनिया है कि हाली में ताइवान ने कोरोना वाइरस रोगियों के में लगिचे किस्सा करिमियों की सुरक्षा के लिए भारत को एक मिलियन फेस्थ मास्क पिदान किये थे, अगर व्यापार की बात करें हम लोग, तो वीतित उदसकों में भारत ताइवान संबंधों में काफी बढ़ोतरी देखी गई है, जहां एक और वर्स 2000 में भारत और की भी कुल एक बिलियन दॉलर का व्यापार हुआ था, वहीं 2019 में बढ़कर 7.5 बिलियन दॉलर पर पहुच गया है, काफी अच्छी विद्धी देखी गई है, अपनी कंपनियों के माध्यम से वर्स 2018 में ताइवान ने भारत के में करीवन 360 मिलियन डॉलर का निवेस किया थ पिती वद्धिता भी बैक्त की थी, और विज्ञान और प्रोदुगी की के चेत में बात करें, तो भारत तो ताइवान के वीच विज्ञान प्रोदुगी के चेत में दुईपक्चिय संबन्नों की सुरुवात सरफितम बर्स 2018 में हुई थी, जब ताइपे एकोनोमिक सेयुक्त बैठकें, तथा अकादमिक सेमिनार बार्षिक तोर पर आएजित किये जाते हैं, फिर बात करें करें कि शिक्षा के चित में तो ताइवान सरकार गवारा, जारी अधिकारी तापिड़े बताते हैं कि वर्तमान में तकरीबन आपके एक लाख, कितने? एक लाख ब तेरे सिक्षक मंदारिन भासा पड़ाते हैं, अब तक लगबग 5,000 भारती चात्रों ने भारती विस्विद्यालों में इस्ताफित, ताइवान सिक्षक इंद्रों में मंदारिन भासा की सिक्षा प्राप्त किये, अगर सांस्कितिक आदान पिदान की बात करें हम लोग इस आमंतित भी यानि की बुलाया भी जा रहा है, चीन ताइवान के बिवाद की अगर बात करें, एक काफी चर्चा में आप लोग सुनते रहते हैं, चीन और ताइवान के बीच सबसे बड़ा बिवाद अधिकारिक पहचान को लेकर हैं, जहां एक और आप देखेंगे चीन की Communist Party, People's Republic of China के लिए अधिकारिक मानता चाहती है, वहीं ताइवान लोग Republic of China के लिए अधिकारिक मानता चाहती है। याद रहे कि विसके अधिकास तेस पीपोल्स रिपब्लिक और चाइना को तो मानता देते हैं, रेकिन रिपब्लिक और चाइना को मानता देने वाले देशों की संख्या काफी कम है, एक तरह से चीन की पक्ष में अधिक देश हैं, इसके अलावा चीन का एक बड़ा वर्ग ऐ जो और जो लोग पीपोल, पीपोल से रिपब्लिक ऑप चाइना के साथ कूटनीतिक संबंद सबापत करने होगी। आप लोग जम्मु कस्मीर को हमारा अभिन नहांग कहते थे हम लोग, यानि कि हमारा ही छित था, हम लोग ने उसे अपने अंदर पूरी तरह से संब्लित कर लिया है, अब आप देखते हैं कि एक पीओ के बाला हिस्सा और बर्चता है, बाकी हम लोग ने पूरी तरह से 370 खतम अलग है, देखिए आप लोग जम्मु कस्मीर में अधिकतर जन्तया भारत की ही है, और भारत में ही समलित होने के लिए राजी है एक तरह से, लेकिन यहां की अलग परिस्तिती है, अगर भारत के लिए ताइवान का महतुकी बात करें, तो याद रहे कि भारत से अच्छी देश ऐसे हैं, जोनों ने ताइवान के साथ अनुपचारिक और आर्थिक संबंद इस्ताफित किया हुए हैं, अमेरिका द्वारा चीन को रननेतिक रूप से पचारने का बात पूर प्रयास किया रहा है, और इनी प्रयासों के तहट अमेरिका ताइवान के साथ अच्छे संबंद इस्ताफित करने के प्रयास करा है, इस बेकार संबब है कि भविस में ताइवान और भी ऐसलिए में चीन का मुकाबला करने ही तो महत्पूर भूमिका अदा कर सकता है, एक तो क्या करें कि देखे उतना संसाधन नहीं है ताइवान के पास, उतना सक्ती सा हाली नहीं है ताइवान, चाइना को आप जानते हैं, जग जा है गया, यदि ऐसा होता है तो यह भारत के लोगिश्ट पॉलिसी और इंडो-पैसिपिक छित में भारत की बढ़ती भूमिक्या के लिए मत्वूर सावित हो सकता है, अमेरिका चीन के वीच चल रहा ब्यापार युद्ध की सुर्वास से पूर भी ताइवान ने दोजा सोले में निव साउथ वाउंड पॉलिसी की गोशना की थी, इस पॉलिसी का उद्देश दस आसियान, देशों के साथ साथ ऑस्ट्रेलिया नीजी लेंड और भारत के साथ अपने संबन्नों को मजबूत करना है, अ अगरी पताती है कि वर्तमार में तैवान में मादज दो हщार बारती इकार कर रहे है, यदी इस संख्या को बढ़ाने का प्रयास किया जाए, तो ये भारत के इवावां खास्तोर पर तकनीकी चेत्व में कारगत इवावां के लिए घंवावाव माधफोल होसक्ता है, क्यों तो चीन हमेशा से ही ताइवान के साथ किसी अन्य देश के संबंदों का विरोध करता रहा है उसका मानना है कि चीन के साथ राजनेक संबंद स्थाफित करने वाले सभी देशों को एक चीन नीटी कर सकती से पालन करना होगा और एक तरह से आप देखिए लगदात में या का एक तरह से सपोर्ट करें भारत उससे नीचे दब के रहे ठीक है वो अगर भारत इस तरह की सरतों को माल ले तो अभी वो छोड़के जा सकता है लेकिन हम समझी कि आप गुलामी नहीं गुलाम बनकर हम काम नहीं कर सकते हैं अभी हम भी एक महासक्ति की रूम में ओहर रहे हाला कि इसके बापजूद इंडो-पैसेफिक एवं पूर भी एसिया में चीन की बढ़ती आप्रमकता ने भारत तथा ताइवान के संबंदों को और मजबूद करने का कार किया है क्योंकि इन में दोनों ही देशों के रणनेतिक हित सामिल है इसके माध्यम से जहां ताइव बनाने का प्रयास कर सकता है ताइवान स्वयम को इंडो-पैसेफिक छित के मत्मूर सदस के तौर पर देखता है और च्षेत्रिय सांती इस्थित्ता तथा सम्रिद्ती में योगदान करने के लिए अपनी पित्ती बत्ता को सुईकार भी करता है जो इस छित्त के लिए भार और चीन की Communist Party एक बिद्द्रोही छेत्त की रूम में देखती है तकरीवन 36,197 किलोमीटर छेत्त में ठेले इस त्वीब की आबादी 23,69 बिलियन के आसपर ताइवान की राध्धानी ताइपे जो ताइवान की उत्त्री भाग में आपको देखने को मिल देगी यहां जहां चीन में एक दलिये सासन विवस्ता है और ताइवान में बहुत दलिये लोगतांत्रिक विवस्ता है यानि कि लोगतंत को मानते हैं मंदारिन ताइवान में राचकारियों की भासा है आंगे की राय क्या हो सकती है भारत को ताइवान के साथ आर्थिक सामाजिक सांस्कितिक स संबंद इस्थाफित करने में चीन की एक चीन नीती को एक बाधा की रूप में देखना बंद करना चाहिए क्योंकि चीन भी इस पिकार की नीती का अनुपसरन करती हुए अपनी महत्वा कांची प्रियोजना चीन पाकिस्तान आर्थिक गल्यारे गल्यारा CPEC के माध्यम से पाकिस्तान पाक अधिकी कस्मीर में अपनी भागेदारी बढ़ा रहा है इसलिए भारत को भी एक बेभारिक दिरिश्टिकों अपनाते हुए ताइबान के साथ अपने संबंदों में यह था संब्दों बड़ोत्री के प्रयास करने चाहिए एक तरह से वही ह हमें भी तिबबत का मामला हमेसा उठाना चाहिए हमें ताइबान का मामला हमेसा उठाना चाहिए दच्छे चीजिस आगर पे हम लोगों को एक तरह से आंगे बढ़के आना चाहिए तो इससे हम लोग एक तरह से रोक सकते हैं ठीक है तो यही कहा नहीं थी आपकी इसमें क् कई बार आप देखते हैं कि मैं लिकित परिच्छा में आपका पूंच लेता है और कई बार प्रेलिम्स में भी आ जाते हैं कुश्चन से